दोस्तों इस वीडियो में हम इंडिया और बांगलादेश के बीच एक डिस्प्यूटिड रिवर को देखेंगे जिसका नाम है तीस्ता रिवर ये रिवर सिक्किम से निकल कर वेस्ट बेंगोल होते हुए बांगलादेश में एंटर करती है जिसमें 305 km ये इंडिया में कवर करती है और 109 km क का डिस्टेंस बांगलादेश में कवर करती है इस रिवर की डिस्प्यूट की बात करें तो इस रिवर पर इंडिया ने अपनी साइड बहुत सारे डेंस बना रखे हैं जिस वज़ा से जब बारिश कम होती है, तब बांगलादेश के लिए बहुत कम पानी छोड़ा जाता है, जिस वज़ा से बांगलादेश के किसानों को खेती करने के लिए प्रयाफ्ट पानी नहीं मिल पाता। ऐसे ही जब बहुत जादा बारिश होती है, तब इंडिया को इस डैम के पानी को छोड़ना पड़ता है, जिस वज़ाए से बांगलादेश में बार्ड जैसे हालात पैदा हो जाते हैं. अब इस डिस्प्यूट को खतम करने के लिए एक एगरिमेंट बनाये गया था, जिसके हिसाब से इंडिया 55% पानी को यूज करेगा और 45% पानी पर बांगलादेश का हक होगा.